नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आपके आसपास बहुत सारे पौधे हैं और होते भी हैं, लेकिन कुछ ऐसे पौधे हैं जो आपके जीवन को बदल सकते हैं। पर कई बार हम उन पौधों के बारे में नहीं जान पाने के कारण हम उसको हटा देते हैं कि बेकार के पौधे हैं। हालाँकि जिस चीज़ के बारे में जानकारी नहीं है वो तो बेकार ही होता है, लेकिन अगर आप जान जाते हैं तो आप फिर सोचते हैं कि बेकार हटाए, वो पौधे कितने काम का है। आज हम आपको एक ऐसे पौधे जिसका नाम है सत्यानाशी। अब नाम ही है सत्यानाशी, सब कुछ नाश करने वाला, लेकिन यकीन मानिए ये नाश जीवन की मुश्किलों को करता है, परेशानियों को करता है। इस पौधे की अपनी खूबी है और अपनी खामी है, लेकिन अगर हम खूबी की बात करें, टोटके की बात करें, तो देखिए सबसे पहले बात तो हम इसके पहले हम आपको गुण बताएँगे। सत्यानाशी का जो पौधा है ना, इसमें एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं और इसकी टहनी से निकलने वाला दूध को अगर स्किन पर जहाँ भी एक्जिमा से प्रभावित है, खुजली है, फोड़े है या स्किन के अल्सर जैसे त्वचा संक्रमण है, तो उस पर लगाने से वो जल्दी ठीक हो जाते हैं। अगर किसी को चोट लग गई है, घाव हो गया है, तो सत्यानाशी के पौधे की पत्तियों को पीसकर अगर उसका रस लगाया जाए तो घाव जल्दी भरते हैं। सत्यानाशी का जो पुष्प होता है ना, उसको चेहरे और हाथ पैर पर लगाने से स्किन में ग्लो आता है, रिंकल्स यानी झुर्रियाँ खत्म होती है। और सत्यानाशी के पौधे का जो दूध है उसकी एक बूंद गाय के दूध की तीन बूंद के साथ मिलाकर अगर आँखों में काजल की तरह पहना जाए तो जलन, खुजली, आँखों से पानी आने की समस्या खत्म हो जाती है। हालाँकि इसे किसी बढ़िया वैद्य से आप सुझाव लेकर कैसे करना है विधि जानकर ही कीजिएगा। तो आज हम आपको टोटके भी बताएँगे, लेकिन दो चार बातें और। देखिए, जो सत्यानाशी के पौधे से दूध निकलता है ना, अगर उसको देसी घी में मिलाकर अगर पेट में अल्सर जैसी भी समस्या है, लेने से छुटकारा मिल जाता है। और सत्यानाशी के पौधे अगर जैसे कि यूरिन इन्फेक्शन बहुत हो रहे हैं आजकल, मूत्र त्याग में दिक्कत होती है, तो सत्यानाशी का जो पौधा है इसकी पत्तियाँ पानी में उबाल कर पानी पीने से लाभ होता है, खुलकर पेशाब आते हैं, जो भी इन्फेक्शन है अंदर वो समाप्त हो जाते हैं। हालाँकि सत्यानाशी जड़ी बूटी के रस को रोजाना एक चम्मच पीने से गुर्दे में दर्द भी समाप्त होता है, प्रजनन क्षमता जो होती है उसको भी बढ़ाता है, क्योंकि हार्मोन्स को संतुलन रखता है सत्यानाशी, शरीर में ताकत देता है। अगर मलेरिया से परेशान है तो सत्यानाशी का प्रयोग करना भी फायदेमंद है। दो तीन दिन, दो तीन बार दिन में रस लेना चाहिए इसका। लेकिन आज हम आपसे बात करेंगे कि सत्यानाशी के पौधे से कैसे आप दुश्मनों से मुक्ति पा सकते हैं, धन प्राप्ति कर सकते हैं।
सत्यानाशी के पौधे के पत्ते को तोड़ने से थोड़ा दूध निकलता है। उस दूध से आप किसी भी कागज़ या फिर भोजपत्र पर आप दुश्मन का नाम लिखकर उसी पौधे की जड़ में दबा दें, बिना कुछ बातचीत किसी से किए, बिना टोका टोकी किए, तो दुश्मन शांत रहते हैं। ये प्रयोग किसी भी शनिवार, रविवार, अमावस्या, पूर्णिमा को आप कर सकते हैं। और अगर धन की मुश्किल ज़्यादा परेशान करे तो सत्यानाशी के पौधे की जड़ को पुष्य नक्षत्र में लाकर इसको आप पवित्र जल से धोकर इसको अच्छे से पवित्र कर लें। इसके बाद इसको आप लाकर धन स्थान पर रख दें तो यकीन मानिए ये धन को बढ़ाता है, लक्ष्मी को खींचता है और हर तरह की बाधाओं को समाप्त करता है। फिलहाल।
विदा लेंगे। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।